बेटी बनी मसीहा जी हाँ एक बर फिर एक बेटी ने बाप बेटी के प्यार को दर्शाते हुए एक मिसाल पेश की है एक बेटी ने अपनी जान को जोखिम में डाल कर अपने पिता को जीवन दान कर दिया मामला केरल का है जहां एक 17 साल की बेटी ने अपने पिता को अपना लीवर डोनेट किया और ऐसा करके वो देश की सबसे कम उम्र की ओर्गन डॉनर बन गई है बच्ची का नाम देवननन्दा है और वो बारवी कक्षा की छात्रा है देवननन्दा के पिता लीवर की गंभीर बिमारी से पीडित थे और लीवर ट्रांस्प्लांट ही उनके इलाज और उनके जीवित रहने का एक मात्र तरीका था जिसके लिए उनकी बेटी अपना लीवर उन्हें डोनेट करने के लिए तयार लेकिन एक बाधा उसके सामने आ गई दरसल देश में अंगदान नियमों के मताबिक 18 साल से कम उम्र के लोग अंगदान नहीं कर सकते ऐसे में उनकी बेटी उन्हें लीवर नहीं दे सकती थी लेकिन देवननन्दा ने अपने पिता को बचवाने के लिए पूरी जीजान से कोशिश की उसने केरल हाई कोड का दरवासा खटटाया अदालत ने देवननन्दा को विशश अदालत देते हुए उसे अपने पिता की जान बचाने के लिए सक्षम बनाया कोड की रजमंदी के बाद देवननन्दा ने 9 फरवरी को अपने पिता प्रतीश को लीवर का एक हिस्सा डोनेट कर दिया देवनंदा के पिता का जिस अस्पताल में इलाज चल रहा था वो अस्पताल वाले भी देवनंदा के इस जस्बे को देख कर काफी अचंबित हो गए। जिस वजह से उन्होंने उनकी सर्जरी का बिल भी माफ कर दिया। आपको बता दें कि देवनंदा का परिवार केरल के त्रिशूर करहने वाला है। उनके पिता प्रतीश की तब्यद पिछले साल सितंबर से ही खराब होनी शुरू हो गई थी। और उसी समय उनकी बेहन की मौत ब्रेस्ट कैंसर से हुई थी। इसलिए प्रतीश की हालत पर ना वो खुद ध्यान दे पा रहे थे और ना ही उनके परिवार वाले। लेकिन जब प्रतीश अकसर बिमार रहने लगे तो उनका वजन अचानक से 20 किलो बढ़ गया और पैरों में दर्द और सूजन बनी रहने लगी। तो उनका ब्लड टेस्ट कराया गया जिसमें तसली नहीं हुई तो CT scan समय तमाम टेस्ट फिर से कराय गये। इन सभी टेस्ट की रिपोर्ट देखी गई जिसमें बताया गया कि लीवर में कुछ दिक्कत है। अस्पताल में चेक कराने के बाद ये पता चला कि प्रतीश को लीवर में बिमारी के साथ कैंसर भी है। इसके ब्लड ग्रूप किसी से भी मैच नहीं हुआ और बाहर से खरीदने पर उन्हें 30 से 40 लाख रुपए देने पड़ते जिसे देने में वो सक्षम नहीं थे। तो जब कहीं से डोनर का इंतिजाम नहीं हुआ तो डॉक्टर्स ने बताया कि O प्लस यूनिवर्सल डॉनर होता है और देवननन्दा का ब्लड ग्रूप भी यही था लेकिन फिर भी वो लीवर डोनेट नहीं कर सकती थी क्योंकि उसका लीवर भी कमजोर था लेकिन उसने अपने जिद और डॉक्टर्स की मदद से डाइट और एक्सेसाइज से अपने लीवर को ठीक किया एक तरफ उसने नया जीवन डान किया और एक बेटी होने का फर्जदा किया